हम लोग अभी अलेपुर थाने में डिटेंड हैं और अभी पुलिस के अधिकारी बता रहे थे कि सब को बवाना में ले जाने का प्रोग्राम है और सारी दिल्ली अर्विन जी के साथ है और जो लोग अब तक अर्विन केजरिवाल जी को भला बुरा भी कहते थे वो भी आज बोल रहे हैं कि यह तो जादा हो गया लड़ाई राजनितिक थी राजनिती सालों से देश में चल रही थी मगर इस तरीके से जेलों में डाल के प्रतिदुन्दियों को सडाना जो है यह तो वैसा हो गया जैसे रूस में नौर्थ कुरिया के अंदर किया गया रूस के विपक्षी निता थे वो कुछ दिनों पहले जेल में मर गए तो इस तरीके की जो चीज है यह देखी गई बंगलादेश में भी हो रही है पाकिस्तान में इमरान खान को जेल में डाल के जो है नवाज शरीफ के भाई जो है वहां के राश्टपती प्रदान मंत्री बन गए बंगलादेश में भी देखा जा रहा है नौर्थ कोरिया में भी किंग जॉन जो है किम जॉन वह भी चुनाव कराते हैं मगर जब सारे विपक्ष को आप जेल में डाल देंगे तो जनता की लड़ाई कौन लड़ेगा जनता की आवाज कौन उठाएगा आज तो इलेक्टोर कि जिस कंपनी के उपर जिस आदमी के उपर फार्मा औरोबिंदो फार्मा के जो मालिक के बेटे हैं जो डिरेक्टर है उसके उनको आरोपी बनाया गया इस एक्साइज केम केस में उस आरोपी की कंपनी से भारते जनता पार्टी को इलेक्टोरल बॉंड से चंदा मिला जिस गवा बन गए तो सरकारी गवा बनने के बाद 25 करोड फिर भारतिय जनता पार्टी ने उनसे चंदा लिया तो अगर एक आदमी के उपपर और उसकी कंपनी के उपपर यानि कि वो मनी लॉंडरिंग में हैं तो आप अगर उनसे पैसा ले रहे हैं तो प्रोसीड्स ऑफ क्राइ करने की भारतिय जनता पार्टी के पास प्रोसीड्स ऑफ क्राइम पहुंचे हैं और एडी को मुकदमा भारतिय जनता पार्टी के उपर दर्श करना चाहिए है स copy अब करते हैं हो लोग हैं बताय जा रहा है कि दो सी आसपास के थाने उसके अंदर हमारे बाकि कई सारे विधायक है आतिशी हमारी मंत्री हैं वो भी आँ बता रहे हैं कि nem रेला थाने के अंदर झाल